दोस्तों मेरे हाथ में देख रहे हैं टमाटर का पौधा है और टमाटर तो आप गर्मियों को लगा रखे होंगे दोस्तों, नहीं लगाए होंगे ना तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। हम आपको ऐसी मिट्टी बताएंगे और मिट्टी के साथ साथ दोस्तों इसका आपको हम टमाटर को लगा के भी दिखाएंगे और लगाने में दोस्तों इसका फुल अपडेट आपको देंगे। आप जैसे मेरे पीछे आप देख रहे हैं जो टमाटर है और इस टमाटर में दोस्तों कौन सा उपाय करना चाहिए, दोस्तों मैंने एक ट्रिक इस पर लगाया है और देख सकते होंगे पूरे ढेर सारे मात्रा में इसमें फ्लावर आ रहे हैं। और एक जो पौधा है, एक पौधे में देखिए फल तो इतना आया है कि आप ध्यान से देखिए, मैंने इसमें बहुत ढेर सारे फल इस पे हार्वेस्ट किया है, बहुत ज्यादा मात्रा में दोस्तों फल आता है। इसमें हम क्या यूज करते हैं दोस्तों, इस वीडियो को ध्यान से आप देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा। और टमाटर का पौधा आप नहीं लगाए होंगे तो अभी भी समय आपके पास ही चल रहा है, फरवरी का महीना आप लगा सकते हैं, क्योंकि गर्मी खत्म होते होते आप टमाटर ज्यादा मात्रा में हार्वेस्ट कर सकते हैं। हाँ, एक बात और है कि कुछ ऐसी वैरायटी भी आती है जो बरसात में भी चलती है, इस टाइम उसका सीडलिंग पड़ता है, तो आप मालूम करके उसको भी आप इस टाइम सीडलिंग लगा सकते हैं। दोस्तों आइए आपको बताते हैं कि जो टमाटर का पौधा टमाटर का पौधा कैसे लगाते हैं। सबसे पहले दोस्तों करना क्या है, इसके लिए हमको मिट्टी तैयार करना है। तो मिट्टी में हमें लेने के लिए दोस्तों करना ये पड़ता है कि हम चार से पांच पौधे लगाते हैं, तो चार से पांच पौधे अगर हम लगाते हैं तो ध्यान ये देना है कि आपको अगर छत पे लगाना है टमाटर तो उसके लिए प्लास्टिक दोस्तों बिल्कुल अवॉइड करें, क्योंकि गर्मी के मौसम दोस्तों प्लास्टिक आप अवॉइड करेंगे तो आपके लिए बढ़िया ये रहेगा कि दोस्तों पौधा आपका स्वस्थ रहेगा। आप ग्रो बैग का यूज करिए और ग्रो बैग अगर नहीं है तो आप यूज करिए, देख रहे हैं ये बोड़ी का। दोस्तों बोड़ी में आप मिट्टी बना के बहुत ही बढ़िया से दोस्तों आप टमाटर का पौधा लगा सकते हैं। उसके लिए करना कुछ नहीं, आप इसमें चालीस परसेंट ले लीजिए मिट्टी, चालीस परसेंट आप ले लीजिए कंपोस्ट, ट्वेंटी परसेंट आप ले लीजिए सैंड। उसके बाद इसमें आपको कुछ चीज़ों बहुत जरूरी है, जो सबसे पहला जरूरी है सरसों खली का पाउडर, दूसरे नंबर दोस्तों जरूरी है बोन मिल, तीसरे नंबर पर जरूरी है इसमें नीम की खली, और चौथे नंबर पर देखिए हम इसमें ले रखे हैं ट्राइकोडर्मा पाउडर। लकड़ी का राख मिल जाए तो लकड़ी का राख भी आप उसमें डाल सकते हैं। उसके बाद बायोजाइम मिल जाए, ये ऑप्शनल है, बायोजाइम भी इसमें आप डाल दीजिए और डाल के देखिए हम अच्छे तरीके से इसको कर लेते हैं मिक्स। और मिक्स करने के बाद जैसे हम बोडी की बात कर रहे थे तो बोडी का दोस्तों आप ग्रो बैग बना सकते हैं। देखिए मैंने ग्रो बैग बना के रेडी कर लिया है और इस ग्रो बैग को दोस्तों बनाने में मात्र पाँच मिनट लगता है, तुरंत आप बना सकते हैं, बहुत टाइम इसमें नहीं लगता है। हाँ, एक काम ये करना है कि बनाने के बाद दोस्तों जब भी हम ग्रो बैग या कंटेनर या बड़े ग्रो बैग में अगर हम टमाटर का पौधा लगाते हैं तो नीचे उसके पत्ते, सूखे हुए पत्ते अपने गार्डन के जरूर डालना चाहिए। इस टाइम पे आप देख रहे होंगे पतझड़ का समय है और पतझड़ के समय में आपके गार्डन में बहुत ज्यादा मात्रा में दोस्तों सूखे हुए पत्ते होंगे। दोस्तों इसे बेकार समझ के फेंकना नहीं है, आई बटन पर लिंक है, जाकर चेकआउट कर सकते हैं वीडियो, इसको स्टोर कर लीजिए, ये आपके गार्डन में बहुत ही बेहतरीन काम करते हैं कई रूपों में। दोस्तों हम बताएंगे आपको कैसे इसको यूज करते हैं, वीडियो आप मेरा वॉच करते रहिएगा।
तो नीचे पत्ते डालने के बाद उसके बाद हम मिट्टी को बोरी में भर लेते हैं। अब मैं बोरी में भर रहा हूँ, आप भर सकते हैं ग्रो बैग में या कंटेनर में लगा रहे हैं तो उसमें भी भर सकते हैं। उसके बाद देखिए इस टमाटर को करना क्या है, आप नर्सरी से टमाटर लेके आते हैं तो जो प्लास्टिक है प्लास्टिक को आराम से ब्लेड से दोनों बगल से इसको फाड़ लेते हैं। और दोस्तों होता क्या है कि लोग उसको गलती क्या करते हैं कि प्लास्टिक के हाथों से निकालते हैं और निकालते समय दोस्तों उसका रूट होता है डिस्टर्ब और कभी कभी टमाटर लगाते हैं तो सूख जाता है। तो ऐसी गलती आपको बिल्कुल नहीं करना है। हाँ, एक चीज़ और है दोस्तों, जब ये दोनों ओर से फाड़ने के बाद इसको हम ये करते क्या है कि मिट्टी में लगा देते हैं। देखिए मैंने टमाटर लगा के पूरा ओके कर दिया। अब आपको करना क्या है कि उसकी आपको केयर करना है। दोस्तों केयर बस यही करना है, पानी उसको टाइम टू टाइम आपको देते रहना, क्योंकि आपने स्ट्रांग पोटिंग मिक्स बनाया है और उसमें लगाया है तो महीने दो महीने कोई fertilizer देने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसका अपडेट आप देखिए, ध्यान से देखिए, इसकी पत्तियां देखिए कितना दोस्तों इसकी पत्तियां क्लियर है। दोस्तों होता क्या है ना कि हम हमेशा दोस्तों इस पे फंगिसाइड का, बायो एंजाइम का तरह तरह से यूज करते रहते हैं। तो आप देखिए पत्तियां दोस्तों बिल्कुल फ्रेश है। उसके फ्लावर देखिए दोस्तों, फ्लावर के लिए वीडियो में बने रहिए, हम बताएंगे। इस पर दोस्तों दो चीज़ मैंने यूज किया था और दोनों चीज़ों का बहुत ही बेहतरीन रिस्पांस है। बहुत ढेर सारे मात्रा में फ्लावर ये मिले। मेरे पास देखिए छह पौधे हैं और छह पौधे में दोस्तों बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लावर है। इसकी पत्तियां देखिए, पत्तियां दोस्तों इसकी कितनी क्लीन है, बिल्कुल हेल्दी है। दोस्तों ऐसे पौधे स्वस्थ मानते हैं और ऐसे पौधे में फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा मात्रा में आती है। देखिए ये जो मेरा पौधा है, ये मेरा पौधा पुराना वाला है और देखिए इसमें तो फ्रूटिंग इतनी है कि पूछिए मत, बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्रूटिंग इसमें है। तो आइए दोस्तों आपको बताते हैं कि जो ये प्लांट है, इस प्लांट पे इस टाइम पे अब आपको करना क्या है। तो हम किसी एक प्लांट दोस्तों यूज करके आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों कि जो जो भी इसमें खरपतवार होते हैं दोस्तों उसको रिमूव करते रहना है। दोस्तों रिमूव नहीं करेंगे तो ये जो होता क्या है कि एनर्जी वेस्ट करते रहते हैं। रिमूव करने के बाद इसको अच्छे तरीके से आप इसकी कर दीजिए ये गुड़ाई। दोस्तों गुड़ाई बहुत ज़रूरी होता है, चाहे गमले में या ग्रो बैग में कोई पौधा लगा रखे हैं, चाहे सब्जी वाला पौधा या कोई पौधा लगा रखे हैं, गुड़ाई बहुत ज़रूरी होता है। इससे होता है क्या दोस्तों कि मिट्टी इसकी सख्त नहीं होती है और हमारा रूट को दोस्तों विकास होने में बाधा नहीं आती है और इसलिए पौधा हमारा हेल्दी रहता है। तो हमेशा इसकी कम से कम पंद्रह से बीस दिन पे गुड़ाई भी जरूर क्या करिए। देखिए मैंने गुड़ाई कर दिया और उसके बाद इसमें आपको देना क्या है दोस्तों, उसके बाद इसमें देना आपको कंपोस्ट, क्योंकि जब मैंने मिट्टी बनाया था तभी मैंने दिया हुआ था कंपोस्ट, दोबारा इसमें कंपोस्ट मैंने नहीं दिया है। हम देखिए मैंने कंपोस्ट इसमें ले रहे हैं दोस्तों, ये कम से कम ये एक से डेढ़ के जी है और इसको हम डाल देते हैं। दोस्तों ये टमाटर का पौधा है, इसको कंपोस्ट देना आपको बहुत ज़रूरी है। दो से ढाई महीने के बाद देखिए मैंने कंपोस्ट दे दिया और देने के बाद इसको दोबारा इस तरीके से कर देते हैं गुड़ाई।
और गुड़ाई करने के बाद दोस्तों छोड़ देते हैं इसको। इसमें दोस्तों इसमें पानी हम एक से दो दिन बाद देंगे, क्योंकि अभी इसकी मिट्टी अभी नम है और अभी पानी देने की ज़रूरत नहीं है। अब उसका दोस्तों इस पर छिड़काव क्या करना है, जो हमने एक चीज़ यूज किया हुआ था, आइए आपको दिखाते हैं। दोस्तों इसका हम यूज करेंगे, ये देख रहे हैं ये ह्यूमिक एसिड। दोस्तों ये मैंने इसी पौधे पे एक बार यूज किया है और इसका रिस्पांस बहुत ही बेहतरीन। अगर फ्लावर के समय आपका भी टमाटर होगा तो इसका जरूर आप यूज करिएगा। ह्यूमिक एसिड आपको मार्केट में मिल जाएगा, बहुत ही दोस्तों बेहतरीन ये काम कर रहा है। कैसे यूज करना है दोस्तों, छिड़काव में भी इसको यूज कर लेना है और छिड़काव के साथ साथ इसको मिट्टी में भी दे सकते हैं। तो दोस्तों छिड़काव का डोज क्या है दोस्तों, एक लीटर पानी में दो ग्राम इसको डालना है। देखिए हम ले लेते हैं, देखिए एक लीटर पानी में दो ग्राम हम डाल देते हैं छिड़काव के लिए। देखिए दो ग्राम हम ले लिए ये और इसको घोल लेते हैं। दोस्तों इसके साथ में आपको कुछ फंगिसाइड या पेस्टिसाइड अगर आपके पास होगा तो उसको भी यूज कर लीजिएगा। हाँ ऑर्गेनिक होगा तो दोस्तों तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि टेम्परेचर इस टाइम अब धीरे धीरे ये बढ़ रहा है और इस टाइम पे गर्मियों के मौसम में आप ऑर्गेनिक चीज़ों का यूज करेंगे तो आपके पौधे पे ज़्यादा असरदार साबित होगा। देखिए हम ये यूज कर रहे हैं ये बायो एंजाइम में और ये बहुत ही बेहतरीन दोस्तों काम करता है पौधे के ऊपर। और एक लीटर पानी में इसको हमको यूज करना होता है दो से तीन एम एल और इसको भी अच्छे तरीके से हम कर देते हैं ये मिक्स और स्प्रे पंप में ये हम ये भर लेते हैं। दोस्तों आपके पास अगर कोई बायो एंजाइम नहीं होगा तो आप ले सकते हैं, बबरिया बेसियाना होगा तो उसका यूज कर सकते हैं या ट्राइकोडर्मा होगा तो उसका यूज कर सकते हैं। दोस्तों वो भी बहुत ही बेहतरीन ये काम करता है। और इसको हम छिड़काव कर देते हैं, इसका छिड़काव अच्छे तरीके से हम कर देते हैं। और दोस्तों एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जब आप मार्केट से ह्यूमिक एसिड लेने जाइएगा तो उसका मैनुअल आप जरूर पढ़ लीजिएगा। ऐसा नहीं कि हमने बोल दिया दो एम एल डालना है एक लीटर पानी में तो दो एम एल ही डाल दीजिएगा, क्योंकि हर कंपनी का अलग अलग डोज आता है और इसको आप जरूर नोट कर लीजिएगा, पढ़ने के बाद ही उसको यूज करिएगा। देखिए इसको अच्छे तरीके से इसको छिड़काव हम कर देते हैं। और एक चीज़ और आपको बताएं कि दोस्तों अगर आपके टमाटर आपके पास टमाटर का पौधा होगा और उसमें दोस्तों बिल्कुल फल नहीं आ रहा होगा ना, तो इसमें आप ऐड कर लीजिएगा एप्सम साल्ट को दस ग्राम पर लीटर के हिसाब से। उसके बाद दोस्तों आप बताइएगा इसका रिजल्ट। दोस्तों बहुत ही बेहतरीन आपको इसका रिजल्ट देगा एप्सम साल्ट को ऐड करने के बाद, क्योंकि मैंने इस एप्सम साल्ट का भी इस पर यूज किया है। आपको हम बता दें कि टमाटर पे दोस्तों एप्सम साल्ट बहुत ही बेहतरीन काम करता है।
क्योंकि इसमें मैग्नीशियम और सल्फर की प्रचुर मात्रा होती है और इसका रिजल्ट दोस्तों आपको नन्ही आंखों से देखने को मिल जाता है। तो एक बार दोनों को मिला के जरूर यूज करिएगा। उसके बाद इसको मिट्टी में भी आप प्रयोग करिए। मिट्टी में प्रयोग करने के लिए करना क्या है दोस्तों, एक लीटर पानी में आपको लेना है तीन ग्राम। तो मेरे पास दोस्तों चार मेरे पास आठ पौधे हैं, तो आठ पौधे के लिए हमने ले रखा है तीन लीटर पानी। तो तीन लीटर पानी में हम ले लेते हैं ये दस ग्राम, ये ध्यान दीजिए दस ग्राम इसमें हम ये घोल लेते हैं डाल के। देखिए ये मेरा रेडी हो गया। और इसको करना क्या है कि मिट्टी में हम ये यूज कर देते हैं। देखिए मिट्टी में डाल लेते हैं। और दोस्तों ये कम बेसी हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है, जैसा पॉट होगा उसी हिसाब से आप डाल सकते हैं। एक लीटर दो लीटर भी दोस्तों डाल सकते हैं, कोई ये नुकसान करने वाला नहीं है। देखिए इसको भी हम यूज कर देते हैं। दोस्तों नेक्स्ट पंद्रह से बीस दिन बाद आप इसको रिपीट कर सकते हैं, और नहीं तो अगर आपको रिपीट नहीं करना तो एक बार ह्यूमिक एसिड और पंद्रह दिन बाद एक बार एप्सम साल्ट आप इस कंडीशन पे यूज करके देखिए। जब आपके टमाटर के पौधे पे फ्लावर आ रहा है तो उसके बाद देखेंगे भर भर के दोस्तों मात्रा में आपके पौधे पे फल आना शुरू हो जाएगा और बहुत तेजी से दोस्तों पकने भी लगेगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगेगी ना तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं फेसबुक पेज तो फेसबुक पेज को भी फॉलो जरूर कर दें। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।